मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें।
Hi everyone, welcome to my channel. अभी नया साल चालू हो गया, बड़ा उम्मीद के साथ आज ये वीडियो बना रहे हैं। और अपना जो टारगेट मैंने न्यू ईयर मैसेज में दिया था, अपना इस साल कम से कम पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर तक जाएंगे। और वो मेरे साइड से तो मेरा टीम के साइड से बहुत कोशिश रहेगा कि बढ़िया से बढ़िया वीडियो अपलोड करके आपको दूँ। लेकिन आप लोग का एक काम रहेगा, आप प्लीज़ इसको अपना दोस्त लोग को फॉरवर्ड कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और उनको जो जो भी है आपके पास, मतलब व्हाट्सअप है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक, जिसमें माध्यम में करना है करके ये चैनल को सक्सेसफुल कराइए, तब जाके इस पर अपन को थोड़ा गेन मिलेगा सबको, मतलब आपको भी मज़ा आएगा देखने में, हमें भी इंटरेस्ट बढ़ेगा। तो आज का जो टॉपिक है देखिए, nep size and its effect. Nep size और नेप का जो इफेक्ट होता है, fabric या निटिंग fabric हुआ, वीविंग fabric है, उसका ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है उसको देखने के लिए आज बना रहे हैं। और देखिए neps दो प्रकार का होता है, एक होता है खाली फाइबर एंटेंगलमेंट होता है। neps का डेफिनेशन पहले समझ आइए, उसके बाद बताऊंगा। neps का डेफिनेशन हो गया ये small knot of entangled fibres, मतलब ये हो सकता है एक दो फाइबर होगा, पाँच छः भी हो सकता है। जो जो पाँच छः फाइबर उलझ जाता है, गांठ जैसा बन जाता है, टाइट गोला जैसा बन जाता है, तो वो neps कहलाता है। ये हो गया पूरा फाइबर का neps, ये जो देख रहा हूँ ये पूरा फाइबर का neps है। और वो जो देख रहा हूँ ये बोलते हैं सीड कोट, वो बीच में cotton का सीड रहता है, जैसे जिनिंग में सीड टूट गया या पूरा पूरा सीड भी रहेगा, सीड का टुकड़ा रहेगा, उसके साथ पाँच छः आठ दस फाइबर एंटेंगल, मतलब चारों साइड से इस पर जकड़ रखा, तो इसको बोलते हैं seed coat neps. ये सबसे खतरनाक है क्योंकि इसका साइज बहुत बड़ा रहता है और ये जो neps है ये साइज छोटा रहता है। आपको मालूम होगा जैसे बड़ा है तो पकड़ना भी आसान है, जैसे अपना बोलते हैं मछली का जाली बिठाते हैं, जो छोटा छोटा मछली जाली का अंदर पास हो जाता है, बड़ा मछली तो जाली में पकड़ा जाता है। तो सीड कोट neps है वो हमेशा पकड़ में आ जाता है, कभी आगे नहीं जाता। अगर कोम्बिंग सेक्शन है तो ये neps तो पूरा जीरो हो जाएगा सीड कोट neps में। आपको एक एग्जांपल बता देता हूँ, जैसे कार्ड का कार्ड का अगर seed coat neps इसका बारे में बात कर रहा हूँ, कार्ड में स्लाइवर में समझ लो छः से आठ तक, मतलब सिंगल डिजिट, ज़्यादा तक नौ तक भी रहेगा तो ठीक है। Seed coat neps नौ तक चल जाएगा, उसे ऊपर नहीं होना चाहिए। और ऐसे comber स्लाइवर में ये तो मेरा हिसाब से जीरो होना चाहिए। जीरो की जगह कभी ख़राब comber है तो एक दो आ जाएगा, लेकिन ये जनरली जीरो रहता है। तो ये seed coat neps और neps के बारे में आपको जानकारी हो गया। ये खाली एंटेंगलमेंट है, गांठे टाइप का चीज़ है जो cotton के साथ आता है, जीनिंग के टाइम में पैदा हो जाता है और इसका रिमूव का होता है, spinning में होता है। अगर जीनिंग का फाइबर में neps नहीं होगा तो spinning का कोई ज़रूरत ही नहीं है, ऐसे ही रोविंग बना के धागा बना लीजिए। तो ये कवर करने के लिए अपन को spinning का ज़रूरत है। हो गया। साइज देखो, साइज क्या होता है, neps का साइज देखो 300 से 500 माइक्रोमीटर। ये जो होता है ना, ये माइक्रोमीटर क्या होता है देखो, 300 से 500 ये जो neps का साइज इसका बोल रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद seed coat nep general देखो साढ़े छः सौ से नौ सौ, मतलब इससे डबल साइज है। और कभी-कभी इसका साइज आपके देखो 1100 से 1200 माइक्रोमीटर तक भी आ जाता है। तो ये जो माइक्रोमीटर जो बात चल रहा है वो क्या चीज़ देखो, माइक्रोमीटर जैसे जो बोलते हैं, एक मीटर का 10 लाख भाग से एक भाग एक माइक्रोमीटर होता है। तो उस हिसाब से देखोगे बिल्कुल छोटा सा गोला जैसा रहेगा। तो एक मीटर को आप 10 लाख में डिवाइड कर दो, जो आएगा एक माइक्रोमीटर आएगा। समझ लो 300 से 500 माइक्रोमीटर है तो ये 300 हो जाएगा ऊपर या 500 हो जाएगा ऊपर, ठीक है। और इसको आप मैथमेटिकली ऐसे लिख सकते हो, टेन का छः बार गुणा करो वो एक बार डिवाइड करो, इसलिए माइनस का सिंबल दिया मैंने, ठीक है। समटाइम्स seed coat neps कितना 1100 से 1200 तक भी हो जाता है। और जो neps देखने का देखो सिस्टम क्या है, एक 10 इंच बाई 10 इंच का काला कलर का पेपर आता है, काला कलर का। अगर आप ग्रे cotton चलाते हो, ग्रे फाइबर चलाते हो, काला कलर लेना, नहीं तो समझ लो कलर वाला माल चलता है, लाल पीला काला चलता है, तो सफ़ेद वाला बोर्ड ले सकते हो। ये एक बोर्ड आता है, तो उसमें क्या करोगे, जैसे carding का वेब निकलता है ना, ऐसे वेब लेके बोर्ड का ऊपर फैला देने का। फैलाने के बाद इसको बारीक से माइक्रोस्कोप में देखना, उसमें गांठे गांठे दिखेगा। इसको इजीली जैसे लाल बिंदी दिखा है ना, ये neps का ये है, बाकी सब फाइबर रहेगा, neps दिख जाएगा।
आप गिनती कर सकते हो, वो गिनती करने का तरीका है। और ये तो बहुत पुराना मेथड है, ये ज़्यादातर सिंथेटिक में यूज होता है। सिंथेटिक में क्योंकि neps कभी एक रहता है कभी नहीं रहता, ऐसे ही रहता है। मतलब सिंथेटिक में बड़ा यूजफुल रहता है डेली डेली neps चेक करने के लिए। और cotton के लिए तो आपको बताया था ऑफिस का आ गया सिस्टम। और ऑफिस का जो सिस्टम है आपको मैं शॉर्टकट में बताता हूँ, आप मेरा ऑफिस वाला वीडियो ज़रूर देखना। पॉइंट फाइव ग्राम का मटेरियल लेते हैं अपन, उसको जैसे स्लाइबर लिए इसको थोड़ा इसको खींच खींच के इसको फैला देते हैं थोड़ा, ताकि ओपनिंग जैसा हो जाता है। ओपनिंग जैसा हो जाता है तो यहाँ एक फीड रोलर रहता है, तो फीड रोलर के अंदर हम डाल देते हैं। और यहाँ रहता है ओपनिंग रोलर रहता है दो, इसमें ए, मतलब जैसे लिक्रिन जैसा वायर रहता है, वो जो फाइबर जाएगा वो ओपन कर देगा। और यहाँ पे जैसे मोट नाइफ जैसा ऐसे ही रहता है, ये जब फाइबर जाएगा ना इधर से खुल के तो ये, ये पूरा बढ़िया से ओपन कर देगा। और इस पे जो मोटा मोटा जो ये रहता है ट्रास वगैरह रहता है, वो इसको बिल्कुल भी यहाँ गिरा सकता है, कोई दिक्कत नहीं, इसी हिसाब से इसका दिया जाता है। तो उसके बाद देखो यहाँ से जाने के बाद तो क्या होता है, इसमें सेंसर होता है। जैसे यहाँ ऐसे फाइबर पास किया ना, ये ऊपर नीचे सेंसर रहता है। तो सेंसर में क्या होगा, ये जब यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करेगा उसमें मालूम पड़ जाएगा कितना साइज़ का मांस का जा रहा है। अगर मांस ज़्यादा रहता है तो मालूम पड़ेगा neps गया, ठीक है। और उसी हिसाब से गिनती करता है, neps गिनती करता है। और एक सेंसर रहता है इसका जो फाइबर नंबर ऑफ फाइबर वगैरह गिनती करता है, वो मांस से मालूम पड़ जाएगा फाइबर कितना नंबर पर फाइबर जा रहा है, वो सब चीज़ चेक करता है। वो तो बहुत बारीक चीज़ है, कंप्यूटराइज चीज़ है, आपको इसे मैं शॉर्टकट में बता दिया। और उसको देखो नेप से बढ़ना बड़ी बात नहीं, आप एक चीज़ ध्यान रखो। समझ लो आपने एक मीटर का कपड़ा बना, एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ, देखो ये एक स्क्वायर यार्ड का और स्क्वायर मीटर का कपड़ा लिया, समझ लो इसमें मैं एग्जाम्पल आपको बताता हूँ। इसमें समझ लो ये कपड़े के अंदर समझ लो तीन हज़ार neps है, तीन हज़ार neps है और साइज़ कितना है तीन सौ पचास से समझ लो चार सौ माइक्रोमीटर वाला साइज का है। कितना, तीन हज़ार neps है। और उसके बाद में एक कपड़ा और बताता हूँ, देखो यहाँ बताता हूँ आपको, ये एक मीटर का कपड़ा है, ठीक है, इस पे सिर्फ फोर हंड्रेड neps है, कितना? फोर हंड्रेड neps है। ये भी एक मीटर का है, इधर से वो एक मीटर है, इधर से एक स्क्वायर मीटर का। वो चार सौ neps है और nep Size सब नौ सौ से बारह सौ तक का है। अगर आप मैथमेटिकली बोलोगे, ये तीन हज़ार neps वाला कपड़ा और ये चार सौ neps वाला कपड़ा, आप बोल सकते हो ये दोनों कपड़ा में कौन सा सही है? मार्केट कौन सा एक्सेप्ट करेगा? मार्केट इसको ही एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि इस पर छोटा छोटा नेप से, बारीक बारीक नेप से कपड़ा बिल्कुल गंदा नहीं दिखेगा, बढ़िया दिखेगा। और ये जो मोटे मोटे चार सौ neps रहेगा और नौ सौ से बारह सौ माइक्रोमीटर का, वो उसमें जो neps रहेगा इतना गांठे गांठे दिखेगा कपड़ा, जैसे हाथ मारोगे स्मूथ नहीं दिखेगा। तो ये कपड़ा पार्टी कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो कभी कभी देखो पार्टी को वर्किंग चाहिए, लेप से थोड़ा बहुत ज़्यादा रहेगा चलेगा, वर्किंग चाहिए, कपड़े का अपीयरेंस अच्छा होना चाहिए, तो पार्टी एक्सेप्ट करता है। तो ये मत सोचना कि कभी लेप से ज़्यादा आया, आईपीआई ज़्यादा आया, वो उसमें ज़्यादा रोल नहीं रहता। आईपीआई ज़्यादा आना ख़राब है मानता हूँ, लेकिन इस तरह का अगर आईपीआई समझ लो कम है, वो बड़ा बड़ा neps ज़्यादा है, वो कपड़ा बिल्कुल ख़राब कर देगा। वैसे कपड़ा कभी काम नहीं आता, ठीक है। वो neps का फंडा हमेशा ध्यान रखना। और उसके बाद देखिए कंट्रोल ऑफ neps, neps जब बनता है कंट्रोल कैसे होता है, आपको एक चीज़ बता दूं। जैसे अपना जीनिंग के बाद जो cotton आता है ना, जीनिंग में समझ लो आपकी एक सौ बीस neps है, ठीक है, एक सौ बीस neps पर ग्राम है। जीनिंग में जब cotton अपना खेत से आके जीनिंग होके अपने पास आता है, spinning वाले पास, ये जब आपके ब्लो रूम में प्रोसेस हो जाएगा, ब्लो रूम में पूरा बीटर वगैरह चला के प्रोसेस हो जाएगा, ये दो से ढाई टाइम्स बढ़ जाएगा। मतलब ये दो सौ चालीस से तीन सौ तक आ जाएगा neps. कब? ब्लो रूम प्रोसेस होने के बाद। आप बोलोगे हम तो सर ब्लो रूम में चला है, नेप से एक सौ बीस था और इतना बीटर था, इतना मतलब इतना सिस्टम है, तो नेप से कम नहीं होके बढ़ गया कहते। तो ये फंडामेंटल चीज़ है, नेप से हमेशा ब्लो रूम में बढ़ता है, घटता नहीं। वो आप दिमाग से निकाल देना। कोई अगर कहीं पे इंटरव्यू जाते हैं, बोलते कि cotton में इतना neps है, ब्लो रूम के बाद कितना आएगा, तो कोई कंफ्यूजन करने के लिए बोलता होगा कम आएगा, लेकिन कभी नहीं मानना ये चीज़, हमेशा बढ़ेगा। क्योंकि देखो cotton में जो अपन खेती से निकालते हैं ना, वो cotton बहुत नमी रहता है, मॉइस्चर रहता है। उसका जो बीटर वगैरह में अपन पास करेंगे तो उसमें बीटर में पास करने का मकसद है अपना ट्रास निकालना, बढ़िया ओपनिंग करना। तो उस दौरान में जब cotton को अपन ट्रीटमेंट देंगे, हार्श ट्रीटमेंट देंगे, कांटे वाला रोल के अंदर बीटर के अंदर चलाएंगे, पीटेंगे, धुलाई कराएंगे तो उसको क्या होगा, उसमें जो neps जो cotton है ना वो मुड़ जाता है, कभी कभी मुड़ जाता है, तो इस तरह का neps फॉर्मेशन हो जाता है। No doubt seed coat neps वगैरह वो कम हो जाता है, लेकिन ये वाला neps ज़रूर बढ़ जाएगा। तो कुल मिला के हमेशा ध्यान रखिए neps बढ़ेगा, जीनिंग से ब्लो रूम में दो से ढाई गुना बढ़ेगा। वो आपकी ब्लो रूम का ऊपर डिपेंड पड़ता है, कितना डिपेंड करता है कितना बढ़िया ब्लो रूम है तो दो परसेंट तक बढ़ेगा। अगर बीटर वगैरह कंडीशन ठीक नहीं, वायर पेंट सही नहीं है तो ढाई गुना बढ़ जाएगा। तो उसके बाद में देखो, जैसे carding का सिलाई, carding का neps है, समझ लो आपकी नब्बे से सौ तक आया, ठीक है। वो comber का neps है बीस से तीस तक आया। और ये भी आपकी किसका ऊपर डिपेंड करेगा, रॉ मटेरियल के ऊपर। आपकी रॉ मटेरियल में समझ लो neps ज़्यादा है तो उसी हिसाब से carding का स्लाइवर में neps ज़्यादा आएगा, रॉ मटेरियल में कम है तो आगे भी कम आएगा। और ये जो comber में, comber में डिपेंड करता है आप कितना नाइल निकालते हो, क्या उसका ग्राम पर मीटर रखे हो और स्पीड क्या रखे comber में, फीड पर निप क्या रखे हो, सारी चीज़ का ऊपर डिपेंड करता है। तो उस हिसाब से बीस से तीस बताया जो स्टैंडर्ड, मतलब बीस बाईस परसेंट नाइल में इतना आना चाहिए। और देखो control of neps, neps control करने का क्या क्या तरीका, very close setting of flat to cylinder gauge. ये जो फ्लैट टू सिलेंडर गेज है ये पॉइंट टू से point two five M M तक बढ़िया रहता है। तो इसमें आठ थाउ से दस थाउ मान लो, थाउ के हिसाब से अपन पुराना ज़माने के हिसाब से चले, आठ थाउ से दस थाउ से cotton की, ये सब cotton का ही बात चल रहा है। आठ थाउ से दस थाउ तक गेज रखोगे तो उसमें neps कंट्रोल रहेगा। और कभी-कभी cotton के हिसाब से कोई बारह थाउ चौदह थाउ भी रखता है, वो अलग चीज़ है, लेकिन हम कम से कम कैसे करेंगे और रिमूवल कैसे करेंगे। Feed plate to lickerin point four five to point seven zero M M, ये दो जगह है neps कंट्रोल करने की तरीका, मतलब सिलेंडर टू फ्लैट गेज और फीड प्लेट टू ये अपना लिकरिन का गेज, ये अठारह से अट्ठाईस थाउ तक रहता है, ठीक है। अच्छा, increase of flat speed, flat speed जब बढ़ाया जाता है तब शर्ट फाइबर के साथ साथ neps भी रिमूव होता है, क्योंकि अपन टाइट गेज रखे और जितना तुम स्पीड बढ़ा कर रखोगे उतना neps वगैरह कम आएगा, क्योंकि लेकिन उसका रिकवरी का पंगा पड़ेगा, फ्लैट वेस्ट का परसेंटेज बढ़ जाएगा। Increase of flat speed, flat speed बढ़ाओगे तो ये आपका neps वगैरह कम होगा, लेकिन रिकवरी का लफड़ा पड़ेगा। Adjusting lickerin cylinder opening roll speed beater speed, Synchronization of blowroom lattices, feed rolls, beaters, ये सारी चीज़ प्रोसेस पैरामीटर के ऊपर आ गया। समझ लो आपकी मटेरियल किस टाइप का है, लिकरिंग स्पीड क्या रखना, सिलेंडर स्पीड क्या रखना, ओपनिंग रोल स्पीड, जो carding का जो फीडिंग से पहले ओपनिंग रोल रहता है, जो कर्टन ओपन करके फीड बैट पे छोड़ता है, उसका बारे में बोलना है। ओपनिंग रोल का स्पीड क्या रखना, बीटर का स्पीड कर्टन के हिसाब से क्या रखना, वो कर्टन प्रॉपर्टी के बाद डिसाइड करना पड़ता है। हीट एंड ट्रायल मेथड में कम ज़्यादा करना पड़ता है, कौन सा मतलब पूरा बीटर से बीटर पूरा ऑफिस करके देखना पड़ेगा कहाँ neps बढ़ रहा है, क्या स्टेप ले सकते हैं, ये सब ट्रायल एंड एरर मेथड से। और synchronization of blowroom lattices, feed rolls, beaters. Synchronization क्या देखो, जैसे अपन ब्लोरूम में लैटिस में अपन मटेरियल डाले और वो आगे जा रहा है, समझ लो हॉपर के अंदर ज़्यादा देर रह गया, ज़्यादा देर, तो वो माल वहीं घूमता रहेगा, तो वो सिंक्रोनाइजेशन होगा। मतलब ये मटेरियल यहाँ कितना देर रहेगा, वहाँ जाने के बाद वहाँ कितना देर रहेगा, वो टाइमिंग, लैटिस कब चलेगा, इंक्लाइन, जैसे यूनिमिक्स में इंक्लाइन लैटिस कितना देर चलेगा, कितना देर बंद रहेगा, और वो वर्टिकल जो कटिंग करके लेता है कैसे लेता है, मतलब हॉरिजॉन्टल और इंक्लाइन लैटिस का सिंक्रोनाइजेशन क्या रहेगा, ये सारी चीज़ से रिलेटेड रहता है neps का। उसके बाद देखो use of correct percentage antistatic and water, ये कहाँ होता है, जैसे सिंथेटिक मटेरियल चला रहे या cotton मिलान चला रहे हो, पीसी मिलान चला रहे हो, वहाँ क्या होता है, अगर आप बराबर तेल पानी यूज नहीं किया तो वो क्या करेगा, तो नमी के कारण neps बन जाएगा, इसको ध्यान रखिए। उसके बाद देखो कंडीशनिंग ऑफ मिक्सिंग, मिक्सिंग में बराबर टाइम के हिसाब से कंडीशनिंग करना पड़ता है। कंडीशनिंग करोगे तो बराबर चलेगा। समझ लो मिक्सिंग लगा तुरंत आपने चालू कर दिया, उसमें पानी और तेल बराबर मर्ज नहीं हुआ, सोक नहीं किया, तो वो क्या होगा, तो वो neps बना देगा, हाँ, ज़्यादा मॉइस्चर के कारण। इसको ध्यान रखिए। Gram per metre of feed batt, carding का जो लिकरिन से पहले फीड रोल से पहले जो फीड बैट होता है, जो मटेरियल नीचे गिरता है फीड बैट में जो आता है, तो उसका थिकनेस से भी neps कम ज़्यादा होता है। जैसे आपकी थिकनेस ज़्यादा रहेगा, ओपनिंग ज़्यादा नहीं हो पाएगा, तो थिकनेस कम से कम रखे, ड्राफ्ट बराबर रखे और वो बढ़िया काम करता है। फिर लैप, लैप का ग्राम पर मीटर, चाहे ब्लोरूम लैप हो या यूनिलैप का हो, वो ग्राम पर मीटर कम से कम रहेगा, neps कम होगा क्योंकि ओपनिंग बढ़िया होगा। Carding रैपिंग, carding रैपिंग बोलो या प्रोडक्शन पर केजी आवर बोलो, carding का जो रैपिंग नहीं बोल के अगर ये बोलो कि तीस के जी पर आवर या पचास के जी पर आवर, तो ये अगर carding का आ, कम से कम रखोगे के जी पर आवर तो उसी हिसाब से neps भी कम आएगा, ठीक है। उसके बाद देखो carding रैपिंग हो गया। एनपीएम comber का निप्स पर मिनट, comber का नाइल इंडेक्स, नाइल इंडेक्स बढ़ा के रखोगे तो नाइल ज़्यादा जाएगा, neps भी कम होगा। Top comb penetration, top comb penetration भी ज़्यादा से ज़्यादा टॉप कॉम पेनिट्रेशन डाउन की तरफ लोगी तो वेब के अंदर घुसेगा तो neps निकाल देगा। तो उसके बाद फीड पर निप, फीड पर निप जितना कम रखेगा, जैसे आप comber वाला प्रोसेस मेरा देखना फोर पॉइंट सेवन का, फाइव पॉइंट टू का, ऐसे बहुत प्रकार के तीन चार प्रकार का फीड पर निप दिया, जितना कम से कम रखोगे उतना neps कम आएगा। और वो neps के बारे में आज, आज का चैप्टर मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you.